नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। हमें उम्मीद है आप सभी स्वस्थ और अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से चल रही होगी। reasoning जो कि आपके सिलेबस का सबसे मेन पार्ट है, सबसे मेजर रोल प्ले कर, करेगा आपकी आ, स्कोर के लिए, उसमें हम जो सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं उनको करके चल रहे हैं। आज का चैप्टर है sadrashyata. आप यहाँ पर अपने प्रीवियस ईयर पेपर्स में देखिए, वहाँ पर sadrashyata से रिलेटेड बहुत तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। हम भी यहाँ पर जो क्वेश्चन लेके आए हैं उसमें आपकी जो शब्दों से संबंधित यानी वर्ड से रिलेटेड sadrashyata होती है उनको रखा है, लेटर से रिलेटेड sadrashyata होती है और साथ का साथ जो नंबर यानी सीरीज से रिलेटेड sadrashyata होती है, तीनों तरह की सादृश्यताओं के क्वेश्चन यहाँ पर रखे हैं। आप इनको देखिए, समझिए और बहुत नए तरह के क्वेश्चन भी यहाँ पर हम आपके लिए लाए हैं। ठीक है, इनको देखिए, समझिए, आपका जरूर sadrashyata से रिलेटेड जितना भी कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होगा इस वीडियो के बाद। चलिए देखते हैं। अगर पहले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर दिया गया है, ये कहा गया है मुद्रा जिस प्रकार से टकसाल से संबंधित है, आप सभी जानते होंगे मुद्रा जो आ, सिक्के होते हैं उनको कहाँ पर आ, बनाया जाता है, टकसाल, जिसको मिंट इंग्लिश में कहते हैं, टकसाल में बनाया जाता है। उसी तरह से ईंट कहाँ पर बनाई जाती है, हर कोई इससे परिचित होगा कि ईंटों का जो निर्माण होता है वो भट्टे पर किया जाता है, यानी भट्टी हो जाएगा। ठीक है, पूंजी आप जानते हैं सिमेट्री, चर्च यार्ड, ग्रेवयार्ड एक ऐसी जगह जहां पर डेड बॉडीज को बरीड किया जाता है, बाकी ढलाई घर आपको पता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है सेकेंड क्वेश्चन देखिए, सेकेंड क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर है कीटनाशक किस प्रकार से संबंधित है पौधे से, तो यहाँ पर आगे की जो analogy होगी, sadrashyata होगी, वो किसकी रहेगी। आप सभी जानते होंगे कि कीटनाशक का प्रयोग पौधे की सुरक्षा के लिए किया जाता है। भाई पौधे में रोग ना लगे, कोई दिक्कत ना हो, इसीलिए हम किसका प्रयोग करते हैं, कीटनाशक का प्रयोग करते हैं। इतना यहाँ पर क्लियर हो गया। ऐसा संबंध चारों में कहाँ पर है। औषधि का इसलिए प्रयोग करते हैं कि उपचार, उपचार की सुरक्षा हो सके, नहीं, औषधि से उपचार किया जाता है, कीटनाशक से पौधा किया नहीं जाता है, पौधे की सुरक्षा की जाती है। इंजेक्शन से ज्वर की सुरक्षा की जाती है, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि टीकाकरण से शिशु की सुरक्षा की जाती है। आप सभी जानते हैं कि छोटे जो बच्चे पैदा होते हैं तो उसके बाद से ही उनका टीकाकरण शुरू हो जाता है, जो उसको आने वाली बीमारियों से उनकी क्या करता है, रक्षा करता है। यानी टीकाकरण इसका वही संबंध दिखा रहा है जो कीटनाशक का संबंध किससे है, पौधे से। ठीक है, बाकी सिनारिस्ट जो होता है वो दवाई के तौर पर जुकाम वगैरह में दी जाती है, बच्चों को भी दी जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, थर्ड क्वेश्चन है मैगजीन जिस प्रकार से संपादक से रिलेटेड है उसी तरह से नाटक से संबंधित क्या है। सबसे पहले इसमें रिलेशन देखें। आप सभी जानते होंगे चाहे मैगजीन हो, न्यूज़पेपर हो, कोई भी तरह की हो, तो उसके जो कंटेंट होता है उसमें जो कंटेंट प्रयोग किया जाता है उसको फाइनल करने वाला या उस पर नजर रखने वाले को क्या कहते हैं, संपादक या एडिटर कहते हैं। प्रमुख होता है एडिटर, आप सभी जानते होंगे। उसी तरह से अगर कोई नाटक हो रहा है, उसका मंचन किया जा रहा है, तो सबसे ज्यादा वहां पर जरूरी जो होता है वो उसका निर्देशक होता है, वही डिसाइड करता है कि नाटक में किस तरह से क्या चीज प्ले की जाएगी या किस तरह की घटनाएं घटित की जाएंगी, ठीक है। बाकी खिलाड़ी, मैनेजर, अभिनेता से इसका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है कि जिस प्रकार से सांप को सरीसृप, आप सभी जानते हैं सांप रेप्टाइल्स में आता है, रेंगने वाले जीवों में इसकी गिनती की जाती है, तो फिर चमगादड़ की गिनती किसमें की जाती होगी? चमगादड़ एक मैमल्स होता है, स्तनधारी होता है, ये आप सभी बात जानते होंगे, तो ये किसमें हो जाएगा? मैमल्स में हो जाएगा, ठीक है। सबसे बड़ी बात होती है जो शब्दों से रिलेटेड सिमेट्री होती है या analogy होती है, इसमें जितना अच्छा हमारा जनरल कॉमन सेंस होता है, मतलब चीजों को समझने का, हमारे चारों तरफ की जो सामान्य चीजें हैं उनको जानने का, एक तरह से हम कह सकते हैं जीके का नॉलेज जितना अच्छा जिसको होता है, सबसे ज्यादा शब्दों से रिलेटेड analogy उसी की अच्छी जाती है, ठीक है। तो बाकी की जो चीजें होती है वो आगे भी आएंगी। आगे आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर है पोलियो। जिस प्रकार से पोलियो जो है वो वायरस से होता है, पोलियो किससे होता है? वायरस से होता है। पोलियो का इतना सारा अभियान चला है तो इसी वायरस को खत्म करने के लिए चला है, बल्कि पूरे विश्व में चला है। तो एंथ्रेक्स क्या होता है? एंथ्रेक्स एक जो बीमारी होती है वो बैक्टीरिया से होती है। किससे होती है? बैक्टीरिया से। और ये एनिमल में भी पाई जाती है, ह्यूमंस में भी पाई जाती है, मतलब अन्य एनिमल्स में भी होती है और ह्यूमंस में भी होती है। तो ये काफी आ, काफी भयानक बीमारी होती है, एक तरह से इन्फेक्शन होता है और इसमें आ, मौत तक हो जाती है जानवरों की फिर इंसान की, ठीक है। तो ये एंथ्रेक्स होता है उससे रिलेटेड। आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जिस प्रकार से फूल का संबंध पंखुड़ी से है, उसी प्रकार से पुस्तक का संबंध किससे है? विषय सूची से, पृष्ठ से है, पुस्तकालय से है या लेखक से है, है ना। तो यहाँ पर जितने भी शब्द हैं वो सब रिलेटेड किससे है? बुक से ही रिलेटेड है, लेकिन हमें एग्जैक्ट कौन सा लगाना है ये हम यहाँ पे रिलेशन जब पता करेंगे तब हमें पता चलेगा। आप सभी जानते होंगे कि पंखुड़ियां, जब कई सारी पंखुड़ियां मिलती हैं तो एक फूल का निर्माण करती है, है ना। किसी भी पुष्प को बनने के लिए ढेर सारी पंखुड़ियां उसमें होती तभी पुष्प बनता है। तो किसी पुस्तक का निर्माण किससे होता है? आप सभी जानते होंगे पेज। और इसके अलावा विषय सूची से कोई लेना देना नहीं, पुस्तक का एक एक शुरुआत में दिया जाने वाला हिस्सा होता है जिसमें हमें आगे की जानकारी मिलती है, ठीक है। पुस्तकालय, लेखक आप सभी जानते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? पृष्ठ हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है, थोड़ा सा स्पीड में ही करेंगे ताकि मैक्सिमम क्वेश्चंस हो जाएं और एक तरह से सुपर फास्ट रिवीजन की तरह हमारी sadrashyata कंप्लीट हो जाए, ठीक है। जिस प्रकार से सेकेंड जो होता है वो मिनट से संबंधित होता है। सेकेंड का संबंध किससे बताया गया है? मिनट से। इनका संबंध आप अच्छी तरह से जानते हैं कि सेकेंड्स के आगे की जो इकाई होती है वो मिनट होती है, यानी सेकेंड के मिलने से मिनट बनता है, से संबंधित है। ठीक उसी प्रकार दिन किससे संबंधित है? तो दिन गोधूल बेला से संबंधित है, रात से संबंधित है, सप्ताह से संबंधित है या सुबह से संबंधित है। देखिए चाहे गोधूल वेला हो, चाहे रात हो या सुबह हो, ये सभी दिन के अपने आप में पार्ट है, मतलब एक टाइम की एक एक टाइम बॉन्ड है कि इस टाइम पर गोधूल होगी। आप सभी जानते हैं जो शाम की वेला होती है उसे गोधूल वेला कहा जाता है, ठीक है। तो और रात सभी जानते हैं सुबह। तो यहां पर हो जाएगा सप्ताह। दिनों से सप्ताह बनता है, सप्ताह से महीना बनता है और महीनों से साल बनता है। इस तरह से ये टाइमलाइन आगे बढ़ती है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन कह रहा है, अगर कुत्ता है, कुत्ते का संबंध रेबीज से, आप तुरंत जान गए होंगे जिस प्रकार कुत्ते के काटने से रेबीज होता है उसी तरह से मच्छर के काटने से जो भी ढेर सारी बीमारियाँ मच्छर के काटने से होती हैं। यहाँ पर कौन सी दी गई, प्लेग होता नहीं है, प्लेग एक अलग तरह की बीमारी है जो चूहों से फैलती है, मतलब चूहा उसके वाहक हो सकते हैं। और जो मलेरिया होता है ये किससे होता है, मच्छर से काटने से होता है। यहाँ पर डेंगू भी हो सकता था या फाइलेरिया भी हो सकता था, ठीक है, चिकनगुनिया भी हो सकता था। तो ये किससे होगा, मच्छर से होगा। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है पक्षी विज्ञानी। पक्षी विज्ञानी जिस प्रकार पक्षी से संबंधित है, आप सभी जानते हैं पक्षियों का जो अध्ययन होता है उसको करने वाले को क्या कहेंगे, पक्षी विज्ञानी कहेंगे। तो यहाँ पर ये जो लैंग्वेज दी है हमें बस इसको समझना है, नृ विज्ञानी किसे कहते हैं। तो नृ विज्ञानी होता है जो मानव से संबंधित जो भी चीजें हैं उसका अध्ययन करता है, चाहे संस्कृति हो, उसका खुद के उससे शरीर से संबंधित, मतलब टोटल जो मनुष्य से रिलेटेड जानकारी होती है उसके अध्ययन करने वाली शाखा को क्या कहते हैं, नृविज्ञ, या शाखा नहीं मतलब उसके अध्ययन करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं, नृविज्ञानी कहते हैं। मानव यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। शरीर जिस प्रकार से कंकाल से संबंधित है तो उसी तरह से व्याकरण से क्या संबंधित होगा। तो यहाँ पर हम देखेंगे, आप सभी जानते होंगे कि शरीर जो जिस पर टिका होता है, जो शरीर का आधार होता है वो उसका कंकाल होता है, हड्डियों का जो ढांचा होता है वही उसका आधार होता है जिस पर शरीर टिका रहता है। तो व्याकरण का आधार क्या होता है, अगर हम व्याकरण की बात करें तो वो आ, किसका आधार होता है, मतलब व्याकरण का आधार नहीं, व्याकरण किसका आधार होता है। तो आप यहाँ पर देखेंगे ऑप्शन में भाषा, विद्यालय, अर्थ, शिक्षक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, भाषा। भाषा का जो आधार होता है वो व्याकरण होता है, ठीक है, इस तरह से समझेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किलिमंजारो अगर अफ्रीका से संबंधित है जिस प्रकार से, उस प्रकार से नेपाल से क्या संबंधित है। अफ्रीका की जो सबसे बड़ी जो चोटी है, जो पर्वत है, वो कौन सा है, किलिमंजारो है। तो इसी तरह से जो नेपाल में स्थित सबसे ऊँची चोटी है, आप सभी उसको जानते होंगे, उसका नाम एवरेस्ट है। बाकी नंदा देवी, केटू गाडविन आस्टिन और कंचनजंगा ये सभी भारत में पड़ती हैं, और जिसमें अगर केटू गाडविन आस्टिन की बात करें तो ये भारत की सबसे ऊँची चोटी है, ठीक है। तो इस तरह से एवरेस्ट यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है लुगदी किस प्रकार से संबंधित है कागज से, तो उनका नीचे वाले ऑप्शन में क्या उसी तरह का रिलेशन बनेगा। आप सभी जानते होंगे लुगदी से कागज का निर्माण किया जाता है, ठीक है, लुगदी से कागज का निर्माण होता है। तो सूत से वस्त्र का निर्माण बिल्कुल सही है, सूत से वस्त्र का निर्माण किया जाता है। रेयान, सेलुलोज, रस्सी, सन, सन से तो रस्सी बनती है लेकिन रस्सी से सन तो बनता नहीं है। धागा और सुई एक अलग अलग है, इनका आपस में रिलेशन सिर्फ इतना ही है कि सुई से धागा यूज किया जाके, मतलब सुई और धागा को यूज करके हम सिलाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अगला है अगला क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ पर देखिए कुछ लेटर या अल्फाबेट से रिलेटेड जो analogy होती है उसको देख लीजिए। क्या है यहाँ पर कह रहा है बीई जिस तरह से डीवाई से संबंधित है उसी तरह से सीडी से क्या संबंध होगा। सबसे पहले जब भी ऐसा आए तो आप बिना सोचे तुरंत इनका प्लेस वैल्यू लिख दीजिए। बी की प्लेस वैल्यू कितनी होती है दो, और ई की कितनी होती है पांच होती है, ठीक है। और आगे इसको क्या कहा जा रहा है डी वाई, डी कितना होता है चार, और जो वाई होता है वो कितना होता है ट्वेंटी फाइव। यहां से तुरंत आपको देख के लग जाएगा कि यहाँ दो का वर्ग किया गया है और ये पांच का वर्ग किया गया है, तो इनकी जो भी प्लेस वैल्यू होगी उनका हम वर्ग कर देंगे। सी मतलब तीन होता है और डी मतलब चार होता है, तो तीन त्रिका नौ और चार चौकू सोलह। नौ सोलह पे होते कौन से हैं, नौ मतलब आई और सोलह मतलब होता है कौन, पी, आई और पी। तो यही ऑप्शन जहां पर होगा I P, वही हमारा उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से प्लेस वैल्यू पे आराम से ये निकल आता है। इधर देखिए नेक्स्ट, बुफेलो जिस तरह से काफ से संबंधित है उसी तरह से डियर से संबंधित क्या होगा। आप सभी जानते हैं कि बुफेलो के बच्चे को क्या कहते हैं, काफ कहते हैं, बछड़ा कहते हैं। तो डियर के बच्चे को क्या कहते हैं, फान बोला जाता है। क्या बोला जाता है, हिरन के बच्चे को फान बोलते हैं। आपने लूसी ग्रे पोएम सुनी हो, पढ़ी होगी या देखी होगी, वहां पर फान वर्ड यूज किया गया था। पपी होता है कुत्ते का पिल्ला होता है, किटन बिल्ली का होता है, और किड इंसान या किसी अन्य जानवर का भी बच्चा हो सकता है जो किड जिसके लिए यूज किया जाता है, ठीक है। अगला देखिए, यहाँ पर भी सेम चीज है, ऊपर क्वेश्चन पढ़ने से कोई मतलब नहीं है। आपको दिया गया है जिस तरह से बोन का संबंध ऑर्थोपेडिस्ट से है उसी तरह से कैंसर का संबंध किससे होगा। हड्डियों से रिलेटेड जो समस्याएं होती हैं उसको सही करने वाले डॉक्टर को क्या कहते हैं, ऑर्थोपेडिस्ट कहते हैं। तो फिर कैंसर का इलाज करने वाले डॉक्टर को क्या कहा जाएगा, ऑन्कोलॉजिस्ट कहा जाएगा, क्योंकि ऑन्कोजीन जो होता है वो ऑन्को वर्ड ही कैंसर से रिलेटेड होता है। ऑन्कोलॉजी के अंतर्गत कैंसर का अध्ययन किया जाता है तो ऑन्कोलॉजिस्ट हो जाएगा, ठीक है। नेफ्रोलॉजिस्ट होता है जो किडनी से रिलेटेड समस्याएं होती हैं उनको उनको डील करता है, उसे क्या कहते हैं, नेफ्रोलॉजिस्ट कहते हैं। हेपेटोलॉजिस्ट होता है जो लीवर या पेट से रिलेटेड जो समस्याएं होती हैं वो एक जो होता है गैस्ट्रोलॉजिस्ट, वो एक अलग विषय हो गया, लेकिन स्पेशली लीवर गाल ब्लेडर से रिलेटेड समस्याओं का जो समाधान करता है या उस उस, उस पे जो बीमारी को देखता है उसको हेपेटोलॉजिस्ट कहते हैं। और हेमेटोलॉजिस्ट होता है जो ब्लड से रिलेटेड समस्याएं होती हैं उनके लिए, ठीक है। तो ये हमारे चारों ऑप्शन हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, अगला देखिए यहाँ पर क्या क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ पर लेटर सीरीज से रिलेटेड है। सबसे पहले देखते हैं ये किस तरह से इससे रिलेटेड है। यहाँ पर देखिए बी का बाई से संबंध कुछ है, हाँ बी का अपोजिट वाई होता है। बी की जो प्लेस वैल्यू होती है वो दो होती है, एल की होती है बारह और ओ की होती है पंद्रह, सी की तीन होती है। लिखने की कोई जरूरत नहीं, आप देख आपको ये चीजें अब तक पता हो चुकी होंगी। सी की तीन होती है, के की ग्यारह होती है, ई की पांच होती है और डी की चार होती है, ठीक है।
इन सभी के जो अपोजिट होते हैं वो ये लिखे हुए हैं। और पता कैसे चलता है कि किसका अपोजिट क्या है? आप किसी भी को 27 से अगर माइनस करेंगे, 27 से माइनस दो करेंगे तो इस दो यानी बी का हमें अपोजिट पता चल जाएगा। 27 माइनस दो होता है 25, और 25 किसके लिए यूज किया जाता है? वाई के लिए, क्योंकि जेड छब्बीसवां होता है। इस तरह से आप किसी का भी अपोजिट निकालोगे यही अपोजिट निकल के आएंगे। तो हमें लगाना क्या है, हमें इसका अपोजिट देखना है। इसके अपोजिट के लिए सबसे बेहतर रहेगा आप कोई भी देख लीजिए, सब में अलग अलग लेटर है, यहाँ एल है, यहाँ लास्ट में देखिए सभी में अलग अलग है, तो आप आखिरी का देख लीजिए ना। एस की जो प्लेस वैल्यू होती है वो 19 होती है, और 19 को अगर आप 27 माइनस करोगे तो कितना बचेगा, 8 बचेगा। और 8 के लिए जो लेटर यूज किया जाता है वो क्या होता है, किसकी प्लेस वैल्यू होती है, एच की। तो एच किसमें लास्ट में, यही, यानी यही हमारा आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है कि हम इसको बैठ के पूरे सभी को चेक करें तब इसको लगाएं। आप सीधा आपको जहां पर आंसर मिल रहा है, हमने तो पहले को भी नहीं चेक किया, क्यों? क्योंकि पहले में एल दो बार था तो यहाँ पर कंफ्यूजन होता है, इसलिए लास्ट वाले को चेक कर लिया, जिसका अपोजिट मिल गया वही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। ये कुछ चीजें होती हैं जहां से हम थोड़ा बहुत टाइम अपना बचा सकते हैं। देखिए क्रिकेट एक गेम है, आप सभी जानते होंगे, तो इन, इन जो चारों ऑप्शन इनमें कौन सा इस तरह की analogy को फॉलो करता है, कैसे? क्रिकेट अगर गेम है तो बुक रीड की जाती है, बुक रीड की जाती है मतलब क्रिकेट को आ, गेम थोड़ी किया जाता है, क्रिकेट खेलना एक अलग विषय हो गया। किंग रूल करता है, नहीं, हिंदी लैंग्वेज है। जिस तरह से क्रिकेट की अगर आपसे पूछे क्रिकेट क्या है तो एक शब्द में उसका उत्तर आएगा क्रिकेट एक खेल है। उसी तरह से हिंदी क्या है अगर पूछा जाए तो तुरंत उसका उत्तर आएगा हिंदी एक भाषा है। तो यही संबंध जो है सी में, यही सबसे अच्छा संबंध यहाँ पर शो हो रहा है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यहां पर भी देखिए कुछ लेटर्स हैं और उनके आगे डिजिट्स दिए गए, कुछ नंबर्स दिए गए हैं। ठीक है, तो किस तरह से संबंधित हो गए आप सभी जानते होंगे। आर का संबंध 9 से ऐसा कुछ भी नहीं होता है कि आर 9 से रिलेटेड हो, आर की अपने आप 18 होती है। ठीक है, यू के लिए यूज किया जाता है 21 और 21 का संबंध कोई 6 से तो हो नहीं सकता। जब ऐसा कुछ आ जाए और फिर आप एक नजर और दौड़ाना, यहाँ के जो लेटर होंगे वो कहीं ना कहीं इन्हीं लेटर्स को उल्टा सीधा करके लिखा गया होगा, तब आप ये ना लगाने लगना sadrashyata कि इसकी इसके साथ क्या बैठ रही, क्योंकि कुछ नहीं बैठ रही है। वहां पर एक सिंपल सा लॉजिक लगता है, यहाँ वाले लेटर जो होते हैं वो यहाँ पर होते हैं, तो इन्हीं को यहाँ पर बस लिखना होता है। जैसे टी के लिए क्या यूज किया गया, 7 यूज किया गया, एस के लिए क्या यूज किया गया, 8 यूज किया गया, और यू के लिए क्या यूज किया गया है, तो यू के लिए यूज किया गया है 6, 6 और आखिरी जो बचता है आर के लिए यूज किया गया है 9। तो यहाँ पर ये हमारा हो जाएगा क्या, 7 8 6 9। ठीक है, तो बस हो गया हमारा। आगे देखिए, अगला देखिए क्वेश्चन, यहाँ फिर से वही सेम है, अल्फाबेट से रिलेटेड है series, L K J M N O. देखिए यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो किस तरह से ये है, एल को अगर एल के बाद क्या आता है, एल एम, एक यहाँ पर प्लस हो रहा है L M K K L M K L M N, इसमें तीन प्लस हो रहा है, और जे के बाद ओ में कितने होता है, पांच होता है, ठीक है। तो प्लस वन प्लस थ्री और प्लस फाइव ये आगे दिया गया है, मतलब किस तरह से पहले के लिए प्लस वन किया गया, दूसरे के लिए प्लस थ्री किया गया और तीसरे के लिए प्लस फाइव किया गया। मतलब जे का ओ के साथ प्लस फाइव का रिलेशन है, आगे पांच जाओ तब आपको जे ओ मिलेगा जे के आगे, ठीक है। तो बस वही यहाँ पर लगाना है, डी के आगे एक बढ़ाना है तो डी क्या होता है, डी के बाद ई, सॉरी हाँ डी के बाद ई आ जाएगा, तो ई जहां पर हो तो ई दो जगह है। चलिए और एक बार देख लेते हैं, सी के हमें तीन आगे जाना है, मतलब तो सी अपने आप में कितना होता है, तीन होता है, तीन तीन छह, और छह के लिए क्या होता है, एफ होता है, तो एफ ई एफ, और ई एफ कहीं पर है तो ई एफ यहाँ पर मिल गया, यानी ऑप्शन नंबर एक हमारा सही हो जाएगा, ई एफ। बस इसके आगे निकालो या ना निकालो उससे कोई आपको लेना देना है नहीं। यहाँ पर देखिए ए ई जे, तो यहाँ पर इकसठ दिया गया। इस तरह का जब भी क्वेश्चन होता है तो क्या क्या किया जाता है, इनकी प्लेस वैल्यू को या तो जोड़ के लिखा गया होगा या एक दूसरे से घटा के लिखा गया होगा या कोई और लॉजिक लगाया गया होगा। फिलहाल हम यहाँ पर पता करते हैं क्या लॉजिक हो सकता है। ए के लिए प्लेस वैल्यू एक होती है, ई के लिए पांच होती है और जे के लिए दस होती है। इकसठ कैसे आया, अगर इनको हम जोड़ेंगे तो हमारा आएगा सोलह, तो सोलह इकसठ तो नहीं हो सकता, हाँ इतना हो सकता है सोलह के लेट जो डिजिट्स हैं उनको पलट के लिख दिया गया हो, यानी इसको इकसठ कर दिया गया। तो क्या यहाँ पर जो ये चीज फॉलो होगी तो क्या ऑप्शन में हमें मिलेगी, देखते हैं। जे के लिए क्या होता है, टेन होता है, प्लस के के लिए इलेवन होता है और एल के लिए ट्वेल्व होता है। इन सभी को जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, इक्कीस और इक्कीस, इक्कीस और बारह, थर्टी थ्री, इक्कीस और बारह थर्टी थ्री बनेगा। तो थर्टी थ्री को अगर आप उल्टा भी करेंगे तब भी क्या रहेगा, थर्टी थ्री ही रहेगा, यानी यही हमारा उत्तर हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट है क्वेश्चन, ये भी देखिए थर्टी फोर को किस तरह से चार कहा गया है तो छियालीस को क्या कहा जाएगा। चलिए देखिए चौ पैंतीस का चार के साथ कोई लिटरली कोई सीधा संबंध हमें नहीं दिख रहा है, क्योंकि चार के ना तो ये पहाड़े में आता है ना तो किसी तरह से आता है। तो क्या किया गया होगा, पांच और तीन आठ, अगर इसको हम जोड़ें तो आठ आएगा और आठ का ये क्या, आठ बटे दो यानी चार, ठीक है। क्या ये लॉजिक लगा के यहाँ पर ऑप्शन हमें मिलेगा, छह चार दस, दस हो जाएगा और दस बटे दो करोगे तो पांच आना चाहिए। क्या पांच ऑप्शन में है और पांच ऑप्शन में है, यानी ये लॉजिक हमारा फिट बैठ रहा। अगर ये लॉजिक ना फिट बैठता तो हम कोई और यहाँ पर लॉजिक लगाते जिससे कि हमारा ऑप्शन मैच करता, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए दो से सोलह और अठारह एक सौ पच्चीस, यहाँ पर थोड़ा सा आपको दिख रहा होगा ये एक वर्ग संख्या है और ये भी एक वर्ग संख्या है।
तो सॉरी ये एक घन संख्या और ये भी एक घन संख्या, ठीक है। दो से सोलह किसका घन होता है? छह का घन होता है, और ये 125 किसका होता है? पांच का घन होता है, ठीक है। लेकिन यहां पर 18 कहां से आया? तो 18 आने के लिए दो से सोलह से 18 का कोई सीधा संबंध नहीं है। यहां से अगर हम देखें तो जो बेस है और जो पावर है उनका आपस में गुणा करके ये जो नेक्स्ट इससे रिलेटेड संख्या है वो लाई गई, यानी छह तिया अठारह। तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, पांच का तीन में गुणा करेंगे तो पांच तीन पंद्रह, तो पंद्रह अगर ऑप्शन में है तो हमारा लॉजिक बिल्कुल सही जा रहा है और ऑप्शन है पंद्रह। इस तरह से आप लॉजिक अलग अलग लगा के देखेंगे। यहाँ पर तो खैर हम आपको सीधा ही लगा के दिखाएंगे, वैसे आप सोचने के नजरिए आपके यहाँ से बदलेंगे कि क्या क्या तक सोचा जा सकता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर तीन का जिस संबंध, जिस तरह से ग्यारह से संबंध है तो पांच का क्या होगा। अब तीन का ग्यारह से क्या ही हो सकता है, तिचौक बारह, तिचौक बारह एक कम, पांच चौको बीस एक कम उन्नीस नहीं है तो नहीं लॉजिक लगेगा ये। तीन त्रिका नौ दो ग्यारह, मतलब वर्ग करके दो जोड़ा गया, पचम पच्चीस दो सत्ताईस तो सत्ताईस है, हाँ है, तो जो लग जाए बस वही उत्तर फॉलो कर जाए तो वही हमारा आंसर हो जाएगा बस, ठीक है। यहां पर देखिए बहत्तर को किस तरह से अठारह लिखा गया। अब अठारह का संबंध, अठारह का अगर हम सीधा सीधा संबंध देखें तो इसके साथ क्या बैठ रहा है, चार बार। अगर हम गुणे की बात करें तो अठारह चौक बहत्तर, ये चार बार है। तो क्या ऐसी कोई संख्या है जिसका हम चौदह, क्या यहाँ चौदह ऑप्शन में है, चौदह चौकू छप्पन, चौदह नहीं है, तो ये तो लॉजिक नहीं लगेगा, यानी अठारह चौक बहत्तर वाला लॉजिक नहीं लगेगा। फिर क्या लग रहा होगा, सात दो नौ, नौ दून अठारह, छह पांच ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, क्या बाईस है, हाँ बाईस है, तो बाईस वाला ये वाला लॉजिक सही काम कर गया और यही हमारा आंसर निकाल ले जाएगा। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जिस तरह से ये संख्या इससे संबंधित है, आपको देखने से ही लग रहा होगा कि चार सौ सत्तावन का क्या संबंध हो सकता है दो सौ अड़तीस से। ऐसा कोई भी संबंध नहीं है कि दो सौ अड़तीस से हमारा कोई संबंध बैठ रहा हो वैसे, लेकिन एक चीज तो हो सकती है, इनके जरा अंकों का योग करें, क्या हो सकता है, जब कुछ भी ना समझ में आए तो अंकों का योग करो भाई। पांच चार नौ और नौ और सात कितना होता है, सोलह, तो ये सोलह बैठ रहा है, इसका क्या बैठ रहा है, आठ तीन ग्यारह दो तेरह, ये तेरह बैठ रहा है, ठीक है। इसके अंकों का योग क्या बैठ रहा है, इधर देखिए सात छह तेरह तीन सोलह, सही है ना, सात तीन दस, सात तीन दस और छह सोलह। तो अब नीचे कौन सा होगा जिसके अंकों का योग तेरह है, क्या ऐसा कोई ऑप्शन है, आठ पांच, आठ पांच तेरह, ठीक है, तो यहां पर तेरह इसी का हो जाएगा और यही हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो अब यहां पर ऐसा लॉजिक क्यों लगाओगे आप, क्योंकि आपको लग जाएगा चार सौ सत्तावन का दो सौ अड़तीस के साथ कोई ना तो गुणा में, ना तो जोड़ में, ना घटाना में कोई सीधा संबंध निकाल पाना बहुत ही मुश्किल है। तो सीधा जब ऐसा ना निकले तो ये चक्कर में भी ना पड़ो कि हम इससे इसको घटाएं, इसका अंतर निकालें, फिर इसका, अब इसका अगर अंतर निकालोगे तो इसके भी तो आगे देखो क्या इसके अंतर लायक यहाँ कुछ भी लिखा भी है, नहीं लिखा है, तो यहाँ अंतर लायक आपको दिखेगा ही नहीं ऑप्शन, तो आप क्यों ही निकालोगे। आप सीधा देखो इनके अंकों को जोड़ के देखो या घटा के देखो, अगर दूसरे में फॉलो हो रहा है तो फिर वही हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए पच्चीस का इक्कीस के साथ संबंध है, तो बयालीस का किसके साथ संबंध होगा? पच्चीस इक्कीस का यहाँ पर रिलेशन हम लोग देखते हैं, क्या ही बनेगा रिलेशन जाके देखते हैं। पच्चीस मतलब आ, अगर यहाँ पर देखें पाँच पाँच पचम पच्चीस, नहीं नहीं इस तरह से तो नहीं बन रहा है, पचम पच्चीस पाँच दूनी दस नहीं बन रहा है। इसको देखें पाँच और दो सात, कितना हो रहा है सात, पाँच दो सात और सात में कितना गुणा किया गया, तीन का गुणा किया गया तो कितना आया इक्कीस आया। ठीक है, इधर देखते हैं चार दो छः कितना आया छः, और छः में तीन गुणा करेंगे तो अठारह आएगा, तो क्या अठारह आंसर में है, अठारह ऑप्शन सी में है, तो यही यहाँ पर फॉलो हो जाएगा। ठीक है, चलिए, और बिल्कुल अलग सा लॉजिक है, मतलब ऐसा कुछ भी स्पष्ट नहीं है कि नहीं एक बहुत ही कॉमन लॉजिक हो जो आप आराम से लगा ले जाओ, ऐसा नहीं निकला। यहाँ पर देखिए सर्कल जिस तरह से सरकमफ्रेंस से संबंधित है तो पॉलीगॉन से संबंधित क्या होगा, आप सभी जानते हैं अगर एक सर्कल बनाया जाए तो इसकी परिधि को क्या कहते हैं, सरकमफ्रेंस कहते हैं। ठीक है, तो अगर पॉलीगॉन है, कोई भी बहुभुज है, आप यही मान लीजिए कि कोई चतुर्भुज ही है, तो इसके चारों तरफ की जो आ, ये लंबाई होती है, लंबाई चौड़ाई या जो भी जितनी दूरी होती है उसको क्या कहते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, परिमाप कहते हैं, और परिमाप को क्या कहते हैं, पेरीमीटर बोलते हैं। तो ए ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। पिछली एग्जाम्स में कई बार देखा है कि इंग्लिश के बहुत सारे वर्ड्स यूज किए गए थे, चाहे वो यूपीएसआई की रीजनिंग आई हो, कोई भी रीजनिंग आई हो, तो आपको ये भी है कि इंग्लिश में चीजें मतलब बहुत पूछी जा रही थी पिछले एग्जाम में, तो ये आना चाहिए, मेरे कहने का मतलब ये है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि यहाँ पर देखिए दर्जी का जिस तरह से संबंध, ये आपका वार्डन वगैरह का पेपर था उसका ये क्वेश्चन है। दर्जी का जिस प्रकार संबंध सुई से है उसी प्रकार का प्लम्बर का संबंध किससे होगा, लकड़ी से, पाना से, नल। आप सभी जानते हो प्लम्बर जो काम करते हैं वो पाइप वाले काम करते हैं, पानी से रिलेटेड जो फिटिंग होती है वो प्लम्बर का काम होता है। ठीक है, देखिए, और आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, दोनों इनको देख लेते हैं। क्या कह रहा है, आठ नौ से जिस प्रकार संबंधित है जो चौसठ का संबंध किससे होगा। अब यहाँ पर आठ नौ के बीच वैसा संबंध देखोगे तो एक प्लस हो रहा है और एक प्लस से तो काम बनेगा क्या, यहाँ पर पैंसठ होगा, पैंसठ ऑप्शन में ही नहीं है तो ये तो बनेगा नहीं, तो फिर क्या बनेगा, आठ को अगर आप देखो चौसठ के देखो तो देखने से लग रहा है कि किसी ना किसी संख्या के वर्ग हैं, और आठ होता है दो का वर्ग और चौसठ होता है चार का वर्ग, सॉरी घन, हम वर्ग बोल रहे हैं लिख घन रहे हैं, आठ होता है दो का घन और चौसठ होता है चार का घन, तो फिर नौ क्या है, नौ है तीन का वर्ग, तीन का वर्ग है, तो देखिए दो का घन तीन का वर्ग, चार का घन तो अगली पांच का वर्ग। फिर से देखिए दो का घन तीन का वर्ग, उसके आगे से, उसके आगे की संख्या का वर्ग कर रहे हैं, उससे पीछे की संख्या का घन है, ये पहली संख्या तो उसका घन कर रहे हैं तो इसके आगे की संख्या का वर्ग करेंगे पचम पच्चीस, तो पच्चीस ही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, गैराज ये बहुत पूछा जाता है बहुत सारे एग्जाम में। गैराज का संबंध जिस प्रकार से मोटर कार से, आप सभी जानते हैं मोटर कार को जो भी होती हैं, वाहन होते हैं फोर व्हीलर्स, उनको गैराज में रखा जाता है। तो बायोन को कहाँ रखा जाता है, कई बार ये विभिन्न परीक्षाओं में पूछा गया क्वेश्चन है, उसको हम हैंगर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हैंगर। हैंगर में बायोन को रखा जाता है। आप और कोई ऑप्शन आएगा ढेर सारे आपको कंफ्यूज करने वाले, वो नहीं होंगे, हैंगर कहते हैं जहां पर बायोन को रखा जाता है। ठीक है, तो ये कुछ क्वेश्चन थे, लगभग थर्टी टू, थर्टी थ्री क्वेश्चन होंगे शायद। तो आ, इनको आपने देखा, सभी तरह के टाइप थे यहाँ पर, चाहे वो लेटर के हों, चाहे इसके अलावा वर्ड से रिलेटेड हों, शब्द जो जीके के क्वेश्चंस होते हैं जिसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बीमारियां होती हैं, खेल कूद होते हैं, राजधानियां होती हैं, स्थान होते हैं, ये सभी तरह के क्वेश्चंस उसमें पूछे जाते हैं, मतलब वर्ड्स यूज़ किए जाते हैं। ठीक है, और जो लेटर और नंबर सीरीज, ये दोनों। ठीक है, तो आपने इनको देखा, समझा होगा। आई थिंक आपकी एग्जाम के लिए बहुत फायदेमंद रहेगा क्लास। आगे जुड़े रहिए हमसे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है, और इसी तरह से एग्जाम से रिलेटेड आपकी जानकारी हम देते रहेंगे। Thank you for watching.